ना दस्तके ये तेरे दिल की हाँ वही धड़कने हैं, यूं जोर से जो तुझको अब सुन रही है। सुन ले जरा ये तुझसे क्या कह रही है। आए नहीं जिनके थे वादे, वक्त उलझा हुआ है। तेरे यहाँ पे क्या वो कल थे यहाँ, या हफ्तों पहले की ये है दास्तां। आए ना तेरी याद उनको, आए ना तेरी याद उनको। टूटे मकान एक बार गिर गए, वैसे बनते कहाँ हैं, जैसे थे तूने अपने दिल से बनाए, वो कारीगरियों हाथों से थे सजाए। आए ना तेरी याद उनको, आए ना तेरी याद उनको। किताबों के इधर दुनिया है तेरी, इन भूल भरे पन्नों में तू क्या ढूंढती, और क्या हो गया जो तुझे इस दफा ना मिली प्यारी सी परियों की वो कहानी। और तुम यूं परेशान हो क्यों, है जादूगरी आज भी तेरे दिल में है बाकी, और इन कागज़ों में कहीं एक गुल है जो ऐसे तेरा इंतज़ार कर रहा है। ये गुल है तेरी वो हंसी कहाँ खो गई, ये बता खिलेगी कभी। आएगा एक दिन जब उनकी रातें यूं ना महफूज होंगी, तेरे तेरे बिन ऐसे तू देख लेना, तेरी कमी तब उनको महसूस होगी, मुझे मुझे है पता ये। हे गाइस, कैसे हो आप सब। आज हम ये वाला लेसन करेंगे Gul बाय anuv jain. ये काफ़ी अच्छा गाना है, अगर आपने नहीं सुना तो इसको ज़रूर सुनना। एंड ये काफ़ी ट्रेंडिंग रहता है हमेशा ही, इंस्टाग्राम पे या कहीं पे भी आपने इसको कहीं ना कहीं ज़रूर ऐसे सुना होगा। तो इसको हम आज ईजी वे में करेंगे। इसमें आपको केपो लगाना है छठे फ्रेट पे, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। कॉर्ड्स जो है इसके सीधे शुरू करते हैं, ए माइनर, ठीक है, E minor, F major seven, बीच में कई बार मिडल फिंगर उठाना भी है, एफ सस टू, ठीक है। तो एक कॉर्ड है, यही एफ वाली शेप को ही हमने एक स्टेप ऊपर कर देना है, तो ये बन जाएगी सी विद ये वाला नोट विद जी बेस, ठीक है। ये एफ मेजर सेवन, इसी को पूरा ऊपर करना है तो ये बनेगी हमारी सी विद जी बेस। तो हमने इसको भी यहाँ से स्टार्ट करना है, ये वाली कॉर्ड, ठीक है। ऐसे जी जा सकते हैं, ऊपर वाली दो स्ट्रिंग्स होल्ड करके, एंड समटाइम्स नीचे वाली ये वाली सेकंड स्ट्रिंग भी हमें होल्ड करनी है, एंड कई बार उठानी है, कई बार रख के कई बार उठा के। तो यही कॉर्ड्स हैं, मोस्ट इजी, ठीक है। अब आपने इसमें एक ध्यान देना है कि हमें कुछ भी जो भी हम प्लक कर रहे हैं ना, हमें सारों में छह से प्लक करना है, चाहे ए माइनर हो, चाहे ई माइनर हो, चाहे एफ हो, चाहे जी हो, ठीक है। छह से ही ऐसे प्लक करते हुए आना है। करना क्या वो मैं आपको बताता हूँ। एक ही पैटर्न है इस साइड, ठीक है, इस साइड एक ही पैटर्न है। आपको एक चीज की प्रैक्टिस करनी है, ठीक है, वो है रोल ऐसे। इस चीज की आपने बस इसमें एक प्रैक्टिस करनी है बस। क्या ये चीज आपने करनी है। ये क्या कर रहे हैं हम, थंब से छह, इंडेक्स फिंगर से चार स्ट्रिंग और ये मिडल फिंगर से तीन स्ट्रिंग। इसको आपने ऐसे नहीं करना, ना ही ऐसे करना है और ना ही ऐसे, एक एक बार करके नहीं, ऐसे करना है, ठीक है। तो तो आपने इसके ऐसे करके प्रैक्टिस करनी है, छह चार तीन, बट एक ही साथ ऐसे, इस टाइप से, इस टाइप से प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। जब ये हो जाएगा छह चार तीन ऐसे इस टाइप से, then five and to, ठीक है, ऐसे छह चार तीन पांच दो, फिर छह चार पांच तीन, ठीक है। सपोज ये पार्ट वन है, छह चार तीन पांच दो, ठीक है, पांच मारा थंब से एंड दो मारा मिडल से, और फिर पार्ट सेकंड में छह चार पांच तीन, ठीक है, छह मारा थंब से, चार इंडेक्स से, पांच फिर से थंब से, और ये इससे। तो ये पैटर्न एक चल रहा है ऐसे, तो अगर आपको मेरे से गिटार सीखना है तो इस मेल एड्रेस में मुझे मेल कर सकते हैं। गिटार के बारे में जानना है तो लिंक्स हैं डिस्क्रिप्शन में। तो अब आप देख लो आपको कैसे याद रखना है। मैं आपको शेप वाइज भी बता देता हूँ। ए माइनर में जब आप कर रहे हो सेम चीज़ करनी है, पहले रोल, ठीक है, ऐसे, फिर पाँच दो, फिर वही छः चार पाँच तीन। ए माइनर में तीन ओपन आएगा, एंड वाला तीन, छः चार पाँच तीन में ये फिंगर हटा देनी थर्ड स्ट्रिंग से, तो ऐसे चलेगा। ओके, ई माइनर में सेम सेम, एफ ऐसे लेना मिडिल फिंगर उठा के सेम, एंड जी ऐसे लेना दो फिंगर से सेम, छः चार पाँच तीन, छः चार पाँच तीन सेम। और यही पहली लाइन चलती रहेगी। स्टार्ट ऐसे करना है, ए माइनर पकड़ के छः चार छः चार छः चार छः चार ऐसे, ना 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 दस्तकें ये तेरे दिल की हाँ। ओके, तो फिर वो पूरा गाना स्टार्ट हो जाएगा जैसे वो चल रहा है। आगे आपको क्या ध्यान देना है, कॉर्ड्स वाइज ही बस आपको ध्यान देना। और इसमें ये वाला हैंड तो मैंने आपको बताया कांस्टेंट है, ये वाला राइट हैंड, ठीक है। तो जैसे ही एफ मेजर सेवन पकड़ना है, जैसे ये करोगे इसमें भी एंड में थ्री ओपन आएगा, ठीक है। और यही वाली शेप को पूरा आपने ऊपर कर देना है, ऐसे सी पकड़ना है विद ये जी वाला नोट, तो इसमें भी वही करना है। तो इसमें जैसे ही तो छः चार आ रहा है ना, छः चार पाँच तीन, तो वो चार हमें ओपन चाहिए। इधर हमें एंड में थ्री चाहिए, छः चार पाँच तीन, इधर हमें छः चार, तो ये ध्यान रखना। ओके, तो वैसे चलेगा। आए ना तेरी याद उनको, आए ना तेरी याद उनको, किताबों के घर। चार बार एफ, दुनिया है तेरी, चार बार सी, इन भूल भरे पन्नों में, फिर से तू क्या ढूंढती, जी चार बार, दो बार ऐसे, और क्या हो गया जो तुझे, फिर स्टार्ट। ठीक है, सारा कुछ आपने देख लिया कैसे हो रहा है। तो कुछ नहीं समझ आई मेरे को जरूर पूछना। Thank you guys, thank you watching. पुराने वीडियोस भी देखें, नए वीडियोस को लाइक करें। ऐसे और कोई गाना चाहिए तो मेरे को जरूर बताना। Thank you guys.